हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक की Pick a Card reading. इस वीक की Pick a Card reading को स्टार्ट करने से पहले जो भी लोग टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं या फिर टैरो में अपना करियर बनाना चाहते हैं, आपके लिए खास इंस्टाग्राम पे मैंने Kiran Shahppuri एकेडमी एक नया पेज क्रिएट किया है जिसमें टैरो सीखने से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर करूंगी। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए जी, कमिंग वीक की Pick a Card reading शुरू करते हैं। टॉपिक आप सब लोग जानते हैं, no contact, their true feelings, intentions and next steps. तो कोई भी इंसान आपकी लाइफ में है जिनके साथ आपकी टकरार हो गई है, बहुत टाइम से बातचीत नहीं हो रही है, आपका मन परेशान हो रहा है और बार बार आपके मन में थॉट आता है कि पता नहीं वो आपके बारे में क्या सोच रहे होंगे, क्या उनकी फीलिंग्स हैं, Intentions हैं और वो you know पहल करेंगे नहीं करेंगे या फिर क्या नेक्स्ट स्टेप्स वो लेना चाहते हैं। तो इसी चीज़ को जानने के लिए आपने इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। फर्स्ट पाइल में हमारे पास Bay Leaf है, सेकंड पाइल में हमारे पास Cinnamon Stick है एंड थर्ड पाइल में हमारे पास White Crystal है। तो अगर आप इंट्यूटिवली चूज़ करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। फर्स्ट ऑप्शन इंट्यूटिव है और मैंने आपको बताया कौन-कौन से ऑप्शंस हैं। आप आंखें बंद करेंगे, अपने उस लव्ड वन के बारे में सोचेंगे और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, इन तीनों में से जो भी ऑप्शन आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने एनालाइज नहीं करना है और बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। एंड जिन लोगों को इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है वो बर्थ मंथ के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 1 है। और अगर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 3 है। I hope कि आप लोगों ने पाइल चूज़ कर लिया है। ये एक टाइमलेस रीडिंग है। जब भी, भी इस टाइप का सवाल आपके मन में आता है, इस टाइप की एनर्जीज में आप हैं, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। अगर आपने Pile 1 यानी कि Bay Leaf को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं। जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनकी क्या true thoughts, feelings, emotions, intentions हैं आपके लिए और क्या उनके नेक्स्ट स्टेप्स होंगे। तो यहाँ पे देखिए राइडर वाइट से देखते हैं। सबसे पहला कार्ड है Ace of Swords, second card is Four of Wands reverse, third card is Knight of Pentacles reverse and fourth card is एट ऑफ सोर्ड्स। अब हम ओरेकल से देखते हैं तो यहाँ पर लेनॉर्मन में से clover, shield, yes and bouquet के कार्ड्स हैं और ये नेक्स्ट एक्शन के लिए है। अब हम मॉडर्न love ओरेकल में से देखते हैं तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड लोनलीनेस है, फिर हमारे पास कार्ड है hurt, and then we have falling in love, and then we have forced relationship. Pile one सबसे पहले कार्ड्स यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं हर्ट एंड लोनलीनेस, और ये कार्ड्स कहते हैं कि अभी किसी चीज़ को लेकर वो मन ही मन बहुत परेशान हो रहे हैं, एक हर्ट, एक पेन, एक तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इस तकलीफ़ का रीज़न हर Pile 1 के partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है Pile 1 की उन्होंने ही आपको हर्ट किया, यानी कि उनकी तरफ से कोई एक्शन रहा या फिर उन्होंने कोई ऐसी बात करी जिससे कि आप हर्ट हुए और इस चीज़ का एहसास उनको है और ये चीज़ उनको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। वो रिग्रेट कर रहे हैं कि उन्होंने क्यों आपको हर्ट किया, क्यों आपको परेशान किया, क्यों आपकी वैल्यू नहीं करी। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है Pile 1 कि आपने कोई ऐसी बात करी, आपने कोई ऐसी बात कही जो उनको बहुत ज़्यादा हर्ट करी और वो उस चीज़ को let go नहीं कर पा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मन ही मन परेशान हो रहे हैं। और देखिए आपसे दूर रहकर कहीं खुश वो नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर लोनलीनेस का कार्ड कहता है कि बहुत एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं। और फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि जो भी अच्छे पल उन्होंने आपके साथ बिताए वो उसके बारे में सोचते रहते हैं और फिर से आपके साथ एक टुगेदरनेस चाहते हैं, कंपेनियनशिप चाहते हैं। लेकिन साथ ही साथ शील्ड का कार्ड कहता है हो सकता है कि उनको डर लगता हो कि फिर से जो बात आप दोनों के बीच में पीछे हुई वो ना हो जाए और आप दोनों में से कोई हर्ट ना हो जाए, यानी कि जिसने भी you know ऐसी कोई बात कही करी वो कहीं दोबारा ना कर दे और फिर से एक हर्ट वाली एनर्जीज इस relationship में ना आए। यहाँ पे फोर्स्ड relationship का कार्ड कहता है कि शायद you know उनको ऐसी एक फीलिंग हो रही है कि ये relationship फोर्स्ड था। अब देखिए फोर्स्ड का मतलब ये भी हो सकता है कि कहीं उस टाइम पे जब आप दोनों relationship में थे उनको ऐसे लगा कि आप इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं, वो ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से एक हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, लेकिन आपकी तरफ से उतना हंड्रेड परसेंट उन्होंने नहीं महसूस किया, या फिर you know आप बहुत हंड्रेड परसेंट दे रहे थे और वो इतना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहे थे और कहीं उस टाइम पे किसी भी रीज़न की वजह से उनको ऐसी फीलिंग हुई कि ये relationship फोर्स्ड है, यानी कि आप दोनों इक्वली एक दूसरे में इंटरेस्टेड नहीं हैं और कहीं वो एक फोर्स्ड relationship नहीं चाहते हैं। और यही एक रीज़न है। देखिए यहाँ पर येस का कार्ड कहता है कि हंड्रेड परसेंट आपके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं you know बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, कंफ्यूज्ड हैं, एक हेल्पलेस होपलेस सी एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। तो देखिए उनकी ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम एनर्जीज देखें Pile 1, तो डेफिनेटली वो आपके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, डेफिनेटली वो आपके साथ टुगेदरनेस चाहते हैं। जो पल जो टाइम उन्होंने पीछे आपके साथ बिताया वो फिर से वही टाइम चाहते हैं, लेकिन कहीं फिर से मैं कहूँगी कि डरते हैं कि कहीं फिर से दोबारा वो चीज़ें ना रिपीट हों, फिर से आप दोनों में से जो भी गलत थे दोबारा से वो गलती ना करें और फिर से एक हर्ट एनर्जीज ना हो। तो कहीं एक प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपने दिल को, अपने आप को, और इसीलिए आपके साथ कनेक्ट करना चाहते हुए भी कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। उनको ऐसे लग रहा है कि भाई जल्दबाजी में उनको कुछ नहीं करना चाहिए, इम्पल्सिव नहीं होना चाहिए, जब तक कि उनको एक हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन नहीं होगी कि हाँ भाई दोबारा फिर से चीज़ें ख़राब नहीं होंगी, कोई गलती नहीं होगी या कोई ऐसी बात नहीं होगी जिससे कि वो हर्ट हो, तब तक वो आगे नहीं बढ़ना चाह रहे हैं और बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि you know एक चांस लें या नहीं लें। देखिए क्लोवर के कार्ड में बहुत क्लियरली लिखा हुआ है टेकिंग अ चांस, तो चांस लेना चाह रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे बुके का कार्ड कहता है कि सरप्राइज़ आपको देना चाहते हैं। उनको ऐसा लगता है कि आप बहुत ही एक, जैसे बोलते हैं ना कि ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल इंसान थे उनकी लाइफ में, beautiful not in terms of physical beauty, overall he you know आपके उनकी लाइफ में रहने से उनकी लाइफ में एक एंथुजियाज्म थी, एक्साइटमेंट थी, एक बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज थी और उन वो, वो उन एनर्जीज़ को मिस करते हैं और कहीं इसीलिए देखिए बहुत कंफ्यूज हैं, लाइफ में आगे भी नहीं बढ़ पा रहे हैं, आपके पास वापस आना चाहते हैं लेकिन बहुत लॉजिकली सोच रहे हैं, बहुत सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाहते हैं। और फिर से कहूँगी देखिए अगर आपके मन में एक ख्याल आ रहा है कि भाई वो किसी और के साथ तो नहीं कनेक्ट करे, वो किसी और के साथ तो नहीं है relationship में, तो यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि वो आपसे मूव ऑन नहीं कर पाए हैं, वो आपसे you know mentally, emotionally या फिजिकली भी नहीं डिस्कनेक्ट कर पाए हैं, वो अभी भी आपसे कनेक्टेड हैं और आगे शायद वो दूसरे relationship में बढ़ना ही नहीं चाह रहे हैं। उनका फ्रेम ऑफ माइंड ही नहीं है कि वो किसी और के साथ कनेक्ट करें, वो किसी और के साथ relationship में जाएं और बहुत ज़्यादा आपके साथ ही स्टक इस relationship में महसूस कर रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि उनके क्या नेक्स्ट एक्शंस रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैग्नीफायर का कार्ड कहता है take a closer look, analyze that's things are not what they seem. तो देखिए कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे वो सोच रहे हैं कि भाई उनके मन में इतना प्यार है, इतनी फीलिंग्स हैं, पता नहीं आपके मन में है नहीं है, ये एक सिनेरियो रह सकता है। और फिर से कहूँगी बहुत ज़्यादा लॉजिकली एनालाइज कर रहे हो। और होता क्या है ना Pile 1 कि जब इंसान बहुत ज़्यादा लॉजिकली एनालाइज करता है तो उसके माइंड में नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा आते हैं और फिर कहीं वो उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव नहीं लेता है, नहीं ले पाता है और सिर्फ सोचता ही रह जाता है। तो यहाँ पर, अ, you know आपकी रीडिंग को अगर मैं नटशल में कहूँ तो yes, they miss you, they love you, they have feelings for you. आपके बगैर बहुत अकेलापन महसूस करते हैं, लेकिन जो भी चीज़ उनको हर्ट करी है वो इतना ज़्यादा उसको लेकर मैं कहूँगी सीरियस हो गए हैं या पकड़ कर बैठ गए हैं कि अब चांस लेना तो चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि फिर से बहुत ज़्यादा एनालाइज कर रहे हैं और कहीं आपके साथ अभी भी मेंटली इमोशनली स्टक हैं और आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो ये थी Pile 1 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 2 यानी कि Cinnamon Stick को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये रीडिंग चूज़ करी है, ये पाइल चूज़ किया है, उनकी क्या true thoughts, feelings, emotions, intentions हैं आपके लिए और क्या उनके नेक्स्ट स्टेप्स रहेंगे। तो देखिए राइडर वेट से यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है ten of swords, and then we have the hangman, the world reverse and ace of pentacles reverse. अब हम लेनॉर्मेंट में से देख लेते हैं। हाउस, क्लाउड्स, फॉक्स, बेड। और ये आंसर है कि क्या उनके नेक्स्ट एक्शंस रहेंगे, इसको हम बाद में रीड करेंगे। The modern love oracle से देखते हैं new beginnings, dating apps, bad intentions, bread crumbling. तो Pile 2 यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है the hangman, और ये कार्ड कहता है कि अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे वो काफ़ी स्टक महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं और हो सकता है पीछे उन्होंने इस relationship के लिए बहुत कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स करे, या फिर आपने हो सकता है बहुत एडजस्टमेंट्स, कॉम्प्रोमाइजेज करे, और अगर आपने करे हैं तो इस चीज़ का एहसास उनको है, और अगर उन्होंने करे हैं तो हो सकता है कि वो इसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हों। और अभी अगेन मैं कहूँगी फ़िलहाल के लिए वो एक नई बिगनिंग चाहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर new beginnings, ten of swords, the world reverse and ace of pentacles के कार्ड्स कहीं उनकी तरफ से अपनी लाइफ में एक बि-, नई बिगनिंग की बात करते हैं। और यहाँ पे the world reverse का कार्ड ये भी कहता है कि आपके बगैर बहुत एक अधूरापन वो महसूस करते हैं, आपके बगैर एक you know incomplete वाली फीलिंग वो महसूस करते हैं, या फिर हो सकता है या तो आपको या उनको क्लोजर नहीं मिला और ये चीज़ को लेकर वो थोड़ा सा परेशान होते हैं। लेकिन जो भी हो, यहाँ पे ये चारों ही कार्ड्स पुरानी चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग चाहने की बात करता है। अब देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा और यहाँ पर आंसर का कार्ड है उसको मैं बाद में रीड करूँगी, वो ज़्यादा हमें क्लियर करेगा कि वो किस तरीके की नई बिगनिंग चाह रहे हैं। लेकिन फ़िलहाल के लिए कहीं कॉन्क्रीट लेवल पे, जैसे कि होता है शादी, मैरिज, लिव इन, इस तरीके से एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। यानी कि बातें नहीं, सिर्फ ख्वाब नहीं, सिर्फ ख्वाली पुलाव नहीं, वो वाकई में you know अब अपनी लाइफ में एक partner चाह रहे हैं जिसके साथ वो अपना घर गृहस्थी शुरू कर पाएँ। यहाँ पे हाउस का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि वो अब एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, अब एक सिक्योरिटी अपनी लाइफ में चाह रहे हैं, फैमिली लाइफ चाह रहे हैं और कहीं एक यूनियन उस तरीके का चाह रहे हैं जहाँ पे उनके मन में कोई फियर ना हो, उनके मन में कोई डर ना हो, या फिर you know overall के लिए फिर से मैं कहूँगी मैरिज करने में इंटरेस्टेड हैं, फैमिली स्टार्ट करने में इंटरेस्टेड हैं और पुरानी सारी बातों को एंड करना चाहते हैं। अब देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि पाइल टू आपके साथ जो भी उनके मसले रहे, इश्यूज रहे, उनको एंड करके आपके साथ ही एक नई बिगनिंग करना चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके साथ जो भी उनका relationship था उसको कम्प्लीटली एंड करके वो किसी और इंसान के साथ एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। अब देखिए अगर ऐसा है कि वो आपके साथ हर चीज़ को एंड करके नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं तो उनके लिए आसान नहीं है, क्योंकि ace of pentacles and the world के कार्ड रिवर्स हैं। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी कि उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है आगे बढ़ना, नए इंसान के साथ नए तरीके से लाइफ को शुरू करना। और अगर आपके साथ भी सोच रहे हैं तो भी उनको लग रहा है कि भाई देखिए ये मुश्किल होगा क्योंकि इतना प्रैक्टिकल नहीं है, इतना रियलिस्टिक नहीं है। तो फिर से मैं कहूँगी रीज़न सबके लिए डिफ़र करेंगे। और यहाँ पे फॉक्स का कार्ड कहता है कि किसी तरीके का धोखा रहा, किसी तरीके की मैनिपुलेशन रही, किसी तरीके की एक सेल्फिशनेस रही इस relationship में। अब ये किसी की भी तरफ से हो सकती है। हो सकता है कि पाइल टू, पाइल टू कोई ऐसी बात हुई, कोई ऐसी चीज़ हुई जिससे कि उनको ऐसे लगता है कि भाई you were not fair in the relationship. When I say कि you were not fair in the relationship, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने cheating करी। हालांकि देखिए यहाँ पे बेड का कार्ड है तो ये भी हो सकता है कि वन नाइट स्टैंड या तो उनका हुआ या आपका हुआ और इस वजह से उनको ऐसे लग रहा है कि भाई cheating हुई और इसीलिए शायद वो उतना ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए शायद you know एक नई बिगनिंग आपके साथ चाह रहे हैं, लेकिन उनको लग रहा है ये प्रैक्टिकल नहीं है, ये रियलिस्टिक नहीं है। तो देखिए फॉक्स और बेड के कार्ड्स डेफिनेटली कहते हैं कि फिजिकल इंटीमेसी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की partner के अलावा, यानी कि आपस में एक दूसरे के अलावा किसी और से हुई, जिसकी वजह से उनको ये लगता है कि भाई ये cheating हुई, अगेन उनकी तरफ से आपकी तरफ से ये फेयर नहीं है, ये ठीक नहीं है।
या किसी और लेवल पे भी धोखा उनकी तरफ से आपकी तरफ से हुआ, तो इसके बारे में वो ज़्यादा सोचते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि सिंपली उनको लगता है कि भाई या तो वो बहुत स्मार्ट हैं और सॉरी, या तो उनको लगता है कि भाई आप बहुत स्मार्ट हैं, कनिंग हैं और वो आपको ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, या देखिए वो खुद बहुत कनिंग हैं, वो खुद म-, बहुत मैनिपुलेटिव हैं। और यहाँ पे डेटिंग ऐप्स का कार्ड कहता है कि वो और लोगों से मिल रहे हैं, वो और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, वो डेटिंग ऐप्स पे एक्टिव हैं। और अगर लिटरली डेटिंग ऐप्स पे नहीं भी एक्टिव हैं फिर भी वो आपके अलावा और लोगों से मिल रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी रीजंस, रीज़न यहाँ पर यही है कि वो सेटल होना चाहते हैं, वो एक फैमिली स्टार्ट करना चाहते हैं। और देखिए बैड Intentions का कार्ड भी कहीं फॉक्स की एनर्जीज़ को और ज़्यादा, अ, कंफर्म कर रहा है कि शायद वो आपकी Intentions पे नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं या वो खुद पे नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं कि वो faithful रहेंगे इस relationship में। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो वो अगर अगेन खुद की Intentions को नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं तो वो आपको हर्ट नहीं करना चाह रहे हैं, उनको ऐसे लग रहा है कि भाई आप टू गुड हैं और वो आपको नहीं डिज़र्व करते हैं, वो आपके लायक नहीं है, या फिर वो आपकी Intentions मोटिव्स को नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं। एंड यस, ब्रेड क्रम्बलिंग का कार्ड कहता है उनको ऐसे लगता है कि ये relationship टूट गया है, बिखर गया है। तो देखिए ये उनकी एनर्जीज़ हैं। और यहाँ पे क्लाउड्स का कार्ड कहता है कि बहुत कंफ्यूज हैं। कहीं ये कार्ड भी कहता है कि, ए, इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं, एक डिप्रेसिव सी एनर्जीज हैं, अनसर्टेनिटी लिखा हुआ है इसमें, तो मतलब वो श्योर नहीं हो पा रहे हैं कि भाई उनको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो अब देखिए हम देखते हैं फाइनल आंसर का कार्ड क्या कहता है। तो यहाँ पे वर्क का कार्ड है और ये कहता है work and finances, meet at work, love based on money, work, अ, और मनी अफेक्टिंग love लाइफ। तो हो सकता है ये एक रीज़न रहा हो आप दोनों के बीच में, अ, breakup का, या जो भी अगर बात नहीं हो रही है तो अभी के लिए देखिए उनके लिए फाइनेंसेस, मनी, पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप फाइनेंशियली वो बहुत स्ट्रांग हैं तो हो सकता है कि वो, अ, आपके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें और आपको प्रपोज करें शादी के लिए, मैरिज के लिए, क्योंकि देखिए वो मैरिज और शादी तो चाह रहे हैं। और अगर आप फाइनेंशियली इतने स्ट्रांग नहीं हैं तो फिर जो भी उनको इंसान मिलेगा अपने वर्क प्लेस पे या फिर अदरवाइज़ भी जो फाइनेंशियली स्ट्रांग होगा, जो फाइनेंशियली उनको सपोर्ट कर पाएगा, वो उसके साथ, अ, फैमिली स्टार्ट करना या फिर शादी करना ज़्यादा चाहेंगे, उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे।
तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि White Crystal को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनके क्या Intentions हैं, थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं और क्या Next Steps रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला कार्ड हमारे पास है three of pentacles reverse, then we have the star, three of swords and page of wands reverse. Lenormand से हमारे पास रोप है, क्रॉस है, मेबी है एंड गार्डन है। ये आंसर कार्ड है, ये मैं बाद में रीड करूंगी। ओरेकल से हमारे पास relationship, liking photos, unfinished business and clingy के कार्ड्स हैं। तो देखिए <clears throat> बहुत ही क्लियर है कि अभी कुछ चीज़ें अधूरी रह गई हैं, कुछ you know आपके साथ उनका एक अनफिनिश्ड बिजनेस है, वो महसूस कर रहे हैं कि कहीं you know चीज़ें कंप्लीट नहीं हुई, क्लोजर नहीं मिला, और हो सकता है यही चीज़ या फिर कोई और भी चीज़ उनको बहुत ज़्यादा एक प्रेशर दे रही है। क्रॉस का कार्ड कहीं you know burden की बात करता है, कहीं रिग्रेट की बात करता है, कहीं बहुत ज़्यादा एक को डिपेंडेंसी की भी बात करता है। तो यहाँ पर देखिए कहीं किसी चीज़ का अफसोस उनको है, किसी चीज़ का रिग्रेट उनको है, और मुझे लगता है कि बहुत आपके ऊपर वो डिपेंडेंट कर रहे थे अपनी इमोशंस, फीलिंग्स के लिए। एंड रोप का कार्ड कहता है कि देखिए बर्डन फील कर रहे हैं और परेशान भी हो रहे हैं, और कहीं यहाँ पर रोप का कार्ड फीलिंग ट्रैप्ड और हेल्पलेस की बात करता है। बहुत हेल्पलेस, बहुत होपलेस भी महसूस कर रहे हैं, लेकिन नो एक्शन, मतलब एक्शन नहीं ले रहे हैं, नहीं लेना चाह रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब पाइल थ्री के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पर three of pentacles reverse and three of swords के कार्ड्स कहते हैं कि आपके अलावा कोई और उनकी लाइफ में है। अब सिंपली ये भी हो सकता है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था, या तो आप मैरिड हैं या फिर वो मैरिड हैं, और इसी वजह से कहीं you know एक बर्डन, एक प्रेशर महसूस कर रहे हैं, अनफिनिश्ड बिजनेस, उनको ऐसे लग रहा है कि भाई ये relationship ना बड़ा अब्रप्ट सा एंड हो गया, मतलब बहुत सारी बातें वो करना चाहते थे या आपसे जानना चाहते थे, वो जान नहीं पाए। This could be one of the scenarios या किसी भी और रीज़न की वजह से। बट डेफिनेटली देखिए या तो आप ऑलरेडी मैरिड हैं या वो ऑलरेडी मैरिड हैं, या फिर अगर नहीं हैं तो भी कोई तीसरी चीज़, कोई तीसरी एनर्जी, कोई तीसरा इंसान इस relationship में है। नॉर्मली थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड रोमांटिक ट्रायंगल की बात करता है, लेकिन जब जनरल रीडिंग होती है तो हम नहीं कह सकते कि सिर्फ और सिर्फ रोमांटिक ट्रायंगल ही है, उसी की वजह से इश्यूज आप लोगों के बीच में हैं। हो सकता है कि उनका कोई फैमिली मेम्बर है जो नहीं चाहता है कि आप दोनों की मैरिज हो, आप दोनों की शादी हो, और उनका कोई कुलीग, कोई फ्रेंड भी हो सकता है जो उनको आपके खिलाफ कर रहा है, जो उनको इन्फ्लुएंस कर रहा है अगेन आपके खिलाफ। या फिर से मैं कहूँगी उनका फैमिली मेम्बर भी हो सकता है जो बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रहा है। और ऐसा ही देखिए आपकी तरफ से भी हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान है, अगेन फैमिली मेम्बर हो सकता है, लव्ड वन, क्लोज वन हो सकता है, जो नहीं चाह रहा है और इस चीज़ का एहसास उनको है और शायद इसीलिए वो एक प्रेशर, वो एक बर्डन महसूस कर रहे हैं। और हो सकता है, ये भी हो सकता है अगेन मैं कहूँगी कि वो प्रोफेशनल काउंसलिंग, प्रोफेशनल एडवाइस ले रहे हैं, या फिर जो लोगों को वो ट्रस्ट करते हैं, जो लोगों को वो बहुत ज़्यादा फेथ करते हैं, उनसे वो इस relationship के बारे में डिस्कस कर रहे हैं एंड कहीं बंधा हुआ तो महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे relationship का कार्ड है तो डेफिनेटली एक relationship आपके साथ वो चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको भूल गए हैं, आपको याद नहीं करते हैं। यस, आपको याद भी करते हैं, आपके बारे में भी सोचते हैं। और लाइकिंग फ़ोटोज़ का कार्ड और ज़्यादा इस चीज़ को कंफर्म करता है कि सोशल मीडिया पे आपके फ़ोटोज़ देखते रहते हैं, आपको स्टॉक करते हैं। और मुझे नहीं पता कि लाइक करते हैं नहीं करते हैं, ऑब्वियसली जब आप दोनों का कांटेक्ट नहीं है तो नहीं ही लाइक करते होंगे, बट येस जो भी फ़ोटोज़ आप पोस्ट करते हैं सोशल मीडिया पे या उनको किसी भी ज़रिए से दिखती हैं, उनको बहुत अच्छी लगती हैं, वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं। आपकी फ़ोटोज़ देखकर आपको याद भी करते हैं, आपके बारे में भी सोचते हैं और आपकी फ़ोटोज़ भी अगेन मैं कहूँगी उनको बहुत अच्छी लगती हैं। एंड देखिए साथ ही साथ गार्डन का कार्ड कहता है कि ऐसा नहीं है कि वो मूव ऑन नहीं कर रहे हैं, वो कहीं अपनी लाइफ में सोशलाइज कर रहे हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपके अलावा और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, आपके अलावा और you know opposite sex के लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी मुझे लगता है कि कोई उनकी लाइफ में है। अब यहाँ पर अगेन रोमांटिक ट्रायंगल भी हो सकता है या फिर कोई लव वन, कोई क्लोज वन भी हो सकता है। तो कहीं ऐसा नहीं है कि you know वो और ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं और लोगों से मिल रहे हैं या और लोगों के साथ love relationship शुरू करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। बट येस वो सोशलाइज कर रहे हैं, वो कहीं you know जैसे बोलते हैं ना कि uh, अपने फ्रेंड्स से मिल रहे हैं, अपने जो भी फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी हो सकता है कि वो शायद अपने माइंड को डाइवर्ट करना चाहते हैं, शायद वो अपने आप को डाइवर्ट करना चाहते हैं। और देखिए हो सकता है कि जब वो सोशलाइज़ कर रहे हैं, यानी कि पार्टीज़ में जा रहे हैं, सेलिब्रेशंस को अटेंड कर रहे हैं, या फिर अदरवाइज़ भी जो भी गेट टुगेदर्स हैं उनको अटेंड कर रहे हैं, वहाँ पे जो भी लोग उनको मिल रहे हैं उनसे वो अच्छे से बात कर रहे हैं, उनसे वो अच्छे से कनेक्ट कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं देखिए फिर से यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर वो आपकी तरफ से मैसेज का वेट कर रहे हैं और एक रेस्टलेसनेस, एंजाइटी भी उनको हो रही है। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं ओवरऑल सम अप करूँ तो कहीं आपके बारे में सोचते हैं, आपकी सोशल मीडिया पे पिक्चर्स भी देखते हैं और उनको वो बहुत पसंद भी आती हैं और साथ ही साथ वो कहीं सोशलाइज भी कर रहे हैं एंड एक प्रेशर, एक बर्डन भी महसूस कर रहे हैं। हो सकता है उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके साथ वो relationship में अगर चले गए तो बड़ी सारी रिस्ट्रिक्शंस हो जाएंगी, बड़ा उनकी लाइफ ना जैसे बोलते हैं कि लिमिटेशंस हो जाएंगी, वो खुल के बहुत सारी चीज़ों को नहीं कर पा कर पाएंगे। और कहीं वो यहाँ पे गार्डन का कार्ड कहता है खुल के अपनी लाइफ को जीना चाहते हैं, वो डर डर के या फिर छुप छुप के चीज़ों को नहीं करना चाहते हैं। और आपके साथ हो सकता है कुछ पाइल थ्री के लिए छुप छुप के आप लोग मिल रहे थे, आप ओपनली अपने relationship को नहीं कन्फ्रंट कर पा रहे थे, लोगों को नहीं बता पा रहे थे। And this could be one of the reasons कि वो आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, आपको मैसेज करना चाह रहे हैं लेकिन कहीं नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आपके मैसेज की वो वेट तो कर ही रहे हैं। और क्लिंगी का कार्ड कहता है कि शायद हो सकता है पाइल थ्री जब आप लोग relationship में थे आप बहुत क्लिंगी हो रहे थे, आप बहुत ज़्यादा ही उनसे अटैच हो गए थे, मतलब आपकी हर चीज़ उनके ऊपर डिपेंड कर कर रही थी और कहीं वो ये क्लिंगी वाली एनर्जीज नहीं चाहते हैं। And this could also be one of the reasons कि वो आपको मैसेज करना चाहते हैं, आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है फिर आप बहुत क्लिंगी हो जाते हैं, बहुत अटैच हो जाते हैं, बहुत sorry to use this word चिपकू हो जाते हैं। हो सकता है ये चीज़ सब पाइल थ्री के लिए ना एप्लीकेबल हो, लेकिन काफ़ी सारे पाइल थ्री के लिए हो सकता है। तो देखिए इन सब चीज़ों का भी ख्याल रख के आप अपना relationship बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि tarot guidance के लिए होता है। और हो सकता है ये जो क्लिंगी वाली एनर्जीज आपकी तरफ से हैं वही उनको बहुत परेशान कर रही हैं, वही एक उनको बहुत ज़्यादा लिमिट कर रही हैं, रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं और वो चाह कर भी आगे नहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। अब हम देखते हैं कि आखिर वो करेंगे क्या, उनका क्या एक्शन रहेगा, क्योंकि ये आंसर कार्ड है, बटरफ्लाई है, change, transition, unfolding, current phase to a better phase. तो मुझे लगता है डेफिनेटली वो आपको मैसेज करेंगे, वो आपके साथ कनेक्ट करेंगे। लेकिन देखिए बटरफ्लाई को अगर आप देखें, कभी एक फूल पे बैठती है, कभी दूसरे फूल पे बैठती है, कभी तीसरे, तो वो आएंगे, मतलब आपको मैसेज करेंगे, आपको कनेक्ट करेंगे और जो भी आप दोनों के बीच की सिचुएशन है वो चेंज करना चाहते हैं। क्योंकि जैसे कि हमने देखा कि वो आपके बारे में सोचते हैं, वो आपके साथ relationship चाहते हैं और <clears throat> कहीं स्टार का कार्ड, सॉरी मैं मिस कर गई रीड करना, तो स्टार का कार्ड कहता है कि उनको लगता है आप बहुत ब्यूटीफुल हैं और अगेन स्टार का कार्ड कहता है वो बहुत पॉजिटिव हैं, होपफुल हैं कि ये relationship तो होगा ही, या हो सकता है ये भी हो सकता है पाइल थ्री कि आपने ना उनको बहुत कॉन्फिडेंट कर दिया है या ओवर कॉन्फिडेंट कर दिया, क्योंकि देखिए जब आप बहुत क्लिंग करते हैं ना तो सामने वाला ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है, तो लाइक वो बहुत ही क्लियर हैं, वो बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं कि यस वो तो जब भी चाहेंगे ये relationship फिर से हो जाएगा शुरू, तो उनको उस चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये जो क्लिंगी आपका एटीट्यूड नेचर है उसकी वजह से वो थोड़ा प्रेशर बर्डन महसूस करते हैं और हो सकता है कोई और उनकी लाइफ में है। अब यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी, हो सकता है अगर वो मैरिड है, आप मैरिड हैं, तो वो एक थर्ड पार्टी है, या फिर आपके अलावा कोई और भी उनके लिए love केयर महसूस करता है, वो उससे भी बात करते हैं, तो इसकी वजह से आपके relationship में प्रॉब्लम आई है, या फिर आपके अलावा किसी और की तरफ भी एक अट्रैक्शन वो महसूस करते हैं, तो इन सब चीज़ों की वजह से ना थोड़ा सा परेशान है। बट येस वो आपको मैसेज करेंगे, कॉल करेंगे, बट मुझे नहीं लगता है पाइल थ्री कि वो लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं या फिर हमेशा के लिए आपके साथ relationship के बारे में सोच रहे हैं या फिर मैरिज के बारे में सोच रहे हैं। वो इन सब चीज़ों के बारे में नहीं सोच रहे हैं। वो अगर आएंगे भी तो आएंगे फिर चले जाएंगे, आएंगे फिर चले जाएंगे। I don't see them staying in your life, you know, they want you in their life, they think about you और कनेक्ट भी करना चाहते हैं। मैंने आपको बहुत सारे रीजंस बताए जिसकी वजह से नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन करेंगे कनेक्ट और इन एंड आउट वाली एनर्जीज रहेंगी, आएंगे फिर जाएंगे। स्टेबिलिटी या सिक्योरिटी उनकी तरफ से नहीं दिख रही है, या फिर हमेशा के लिए एक relationship वो नहीं आपके साथ अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे चाह रहे हैं। तो ये था पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।